Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास बहुत ज़्यादा जगह नहीं है और आपको गार्डनिंग करना बहुत ही पसंद है तो इस वीडियो में आपको ऐसे प्लांट के नेम बताने वाली हूँ जो कि सिर्फ आप तीन से चार इंच के पॉट में लगा सकते हो या फिर प्लास्टिक बोतल जो वेस्ट पड़ी होती हैं, छोटे छोटे मग पड़े होते हैं, इस तरीके के पॉट में आप इन प्लांट्स को लगा सकते हो। कौन कौन से प्लांट है, केयर कैसे करनी है, कैसे ग्रो कर सकते हो, सब कुछ इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी, इसलिए आप पूरा ज़रूर देखिए और पसंद आए तो प्लीज़ Like Share ज़रूर करें। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ। फर्स्ट प्लांट है हमारा टर्टल वाइन। टर्टल वाइन काफ़ी हार्डी प्लांट होता है और बहुत इजी ग्रो होता है। इसकी ब्रांचेस जो होती हैं इन्हें आप हैंगिंग पॉट में भी ग्रो कर सकते हो और इस तरीके के प्लास्टिक कप या फिर जैसे कि हमारे किचन में वेस्ट मटेरियल पड़े होते हैं उनमें भी आप इनको ग्रो कर सकते हो। बस आपको नीचे की साइड अगर प्लास्टिक का है तो नीचे की साइड होल करना है और पानी स्प्रे करके डालना है, पानी ज़्यादा नहीं डालना है। अगर आप इनमें ओवर वाटरिंग करोगे तो प्लांट की जड़ें गल जाएंगी और प्लांट आपका ख़राब हो जाएगा। पानी कम डालिए, स्प्रे करके डालते रहोगे तो आपके प्लांट को मॉइस्चर भी मिलता रहेगा और वो ख़राब भी नहीं होगा। टर्टल वाइन को आप छोटी से छोटी कटिंग से भी इजी ग्रो कर सकते हो। इसकी कटिंग कहीं पर भी लगाओगे बहुत इजी तैयार हो जाती है। पंद्रह से बीस दिन में एक बार आपको वर्मी कंपोस्ट को पानी में घोल के उस खाद को डालते रहना है, उसी से इन प्लांट की बहुत अच्छी ग्रोथ होती है। नेक्स्ट हमारा है कैक्टस। कैक्टस सकुलेंट्स बहुत सारी इनकी वैरायटी होती हैं। इनमें खाद कम चाहिए होता है, पानी कम चाहिए होता है। इसमें आप खाद अगर एक महीने में एक बार भी डालोगे तो भी ये आपका प्लांट ख़राब नहीं होगा, ऐसे के ऐसे ही ग्रो करता रहेगा। इसे सिर्फ धूप चाहिए होती है, धूप इसको एक से दो घंटे की मिल जाए उसी से ये बहुत इजी ग्रो कर जाता है। पानी आपको पंद्रह से बीस दिन में एक बार इस प्लांट में डालना है। नेक्स्ट है हमारा चैन प्लांट। चैन प्लांट को भी आप छोटे से छोटे पॉट में ग्रो कर सकते हो, पानी में ग्रो कर सकते हो, हैंगिंग पॉट में ग्रो कर सकते हो और एक प्लांट से ही इसके बहुत सारे प्लांट तैयार हो जाते हैं क्योंकि इसके पास से रनर निकलते रहते हैं छोटे छोटे, जिनसे आप इसका न्यू प्लांट तैयार कर सकते हो। इसके लिए आप वन पार्ट मिट्टी लीजिए, वन पार्ट गोबर की खाद लीजिए एंड उसमें वन पार्ट ही आप वर्मी कंपोस्ट ऐड करिए। इनके लिए ऐसा भी नहीं है कि आपको बहुत अच्छी मिट्टी ज़्यादा ग्रो करने की ज़रूरत है। मिट्टी में आप नॉर्मल मिट्टी में भी इन प्लांट को ग्रो कर सकते हो। इनकी पत्तियों को साफ़ करने के लिए आप किसी कॉटन के कपड़े से इनकी पत्तियां साफ़ कर सकते हो, क्योंकि ये प्लांट देखिए ऐसे हैं कि आप इनको विंडो पर रख सकते हो, स्टैंड पर रख सकते हो या फिर जैसे बालकनी में छोटी छोटी विंडो या फिर आप मिरर लगाकर डेकोरेट के पर्पस से भी इन प्लांट को रख सकते हो। नेक्स्ट हमारा स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर प्लांट भी काफ़ी हार्डी होता है और परमानेंट प्लांट होता है। इसके पास से भी रनर निकलते हैं, जिसे आप एक प्लांट से ही बहुत सारे इसके न्यू प्लांट तैयार कर सकते हो। छोटे पोट में, बड़े पोट में, प्लास्टिक बोतल में इजी से ग्रो कर जाता है। Next baby sunrose. Baby sunrose भी परमानेंट प्लांट है और काफ़ी हार्डी प्लांट है। एक प्लांट से इसके बहुत सारे तैयार कर सकते हो। इसे दो से तीन घंटे की धूप ज़रूर से चाहिए होती है। अगर आप इसको धूप में रख दोगे तो इस पर छोटे-छोटे फूल आते हैं, लेकिन फूलों से भी सुंदर इसकी पत्तियां लगती हैं। नेक्स्ट हमारा पर्सलेन पोर्चुलाका। इनकी बहुत सारी वैरायटी होती है, इन पर फूल भी आते हैं। इन्हें आप हैंगिंग पॉट में लगाइए, छोटे पॉट में लगाइए, प्लास्टिक बोतल में लगाइए, अपने अकॉर्डिंग आप इस प्लांट को डेकोरेट कर सकते हो। कटिंग से बहुत ईजी तैयार होता है और अभी आप इनके सीड्स भी ईजी ग्रो कर सकते हो। बहुत सारे फूलों के कलर भी इनके काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट रहते हैं। नेक्स्ट हमारा पर्पल हार्ट। तो पर्पल हार्ट भी परमानेंट प्लांट होता है और काफ़ी हार्डी होता है। इसकी छोटी से छोटी कटिंग इजी ग्रो कर जाती है। आधा एक घंटे की धूप मिले बस ऐसी जगह पर रखिए और हैंगिंग पॉट में, नॉर्मल पॉट में, छोटे से छोटे पॉट में, प्लास्टिक बोतल में अपने अकॉर्डिंग आप इस प्लांट को डेकोरेट कर सकते हो। वही बस पंद्रह से बीस दिन में वर्मी कंपोस्ट को पानी में घोल के इनकी जड़ों में डालते रहिए, उसी से ग्रोथ बढ़िया रहती है। नेक्स्ट सेंसीवेरिया। सेंसीवेरिया प्लांट भी काफ़ी हार्डी होते हैं, परमानेंट होते हैं। मैंने देखो छोटे से पॉट में कैट वाला सेरेमिक के पॉट होते हैं जो कै, कैट शेप में है मेरे पास। सेरेमिक के भी बहुत सारे पॉट होते हैं, डेकोरेट के लिए इनको रखा जाता है। इन प्लांट में पानी कम डलता है, इस वजह से आप इन प्लांट को इस पॉट में ग्रो कर सकते हो ईजी से। नेक्स्ट हमारा सिंगोनियम होता है। सिंगोनियम भी काफ़ी हार्डी होता है और परमानेंट होता है। इस प्लांट को भी आप अपने अकॉर्डिंग डेकोरेट कर सकते हो। आप इसे वाइन की तरह भी फैला सकते हो, हैंगिंग पॉट में ग्रो कर सकते हो और छोटे से छोटे पॉट में इजी ग्रो कर सकते हो। ये छाया में रखा जाता है, पंद्रह से बीस मिनट की बस इस पर सनलाइट पड़ जाए ऐसी जगह भी ये ग्रो कर जाता है। इस प्लांट की पत्तियां बहुत ही सुंदर होती हैं। नेक्स्ट हमारा मनी प्लांट। मनी प्लांट का आप सभी को पता है कि बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है। पानी में भी ग्रो होता है, मिट्टी में भी ग्रो होता है और बहुत ज़्यादा केयर भी नहीं चाहिए होती है। मैंने देखो इनको प्ला जो मेरे किचन में वेस्ट ग्लास होते हैं, क्योंकि बच्चे जो होते हैं वो दूध पीने के लिए गिलास लेकर आते हैं और जल्दी ही थोड़े दिन पिएंगे और फेंक देंगे, तो मैंने ये पीडियाश्योर का जो डब्बा होता है इस पर पेंट करके इसी में भी मैंने मनी प्लांट को लगाया हुआ है और इसकी ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो रखी है। और मैं इन प्लांट कुछ नहीं ज़्यादा खाद वगैरह नहीं डालती हूँ, बस इनकी पत्तियों को साफ़ करती हूँ, स्प्रे करके बोतल से इन पर पानी डालती रहती हूँ। तो जितना पत्तियाँ साफ़ रहेंगी उतने ही हमारे प्लांट में शाइनिंग भी आती है, ग्रोथ भी अच्छी होती है। और मनी प्लांट भी छोटी से छोटी कटिंग से आप इजी से ग्रो कर सकते हो। आप अपने ड्राइंग रूम में भी मनी प्लांट को रख सकते हो या फिर अपने जैसे किचन में अगर थोड़ी रोशनी आती है तो वहाँ पर भी रख सकते हो, कांच की बोतल में पानी भर के इस तरीके से। नेक्स्ट प्लांट है हमारा फिलोडेंड्रोन। फिलोडेंड्रोन जो प्लांट होते हैं इनकी बहुत सारी वैरायटी होती है, काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट पत्तियों में आपको फिलोडेंड्रोन मिलते हैं। तो मैंने ये छोटी सी कटिंग लगाई थी और बहुत ही इजी से ग्रो हो गई है। इसकी पत्तियां बहुत सुंदर लगती हैं। ओनली पंद्रह से बीस मिनट की सनलाइट अगर इन पर पड़ जाती है तो इनकी पत्तियों में एक अलग ही चमक आती है। पानी करके स्प्रे कर ते टाइम जब आप पानी लेते हो तो उसमें थोड़ा सा विनेगर भी डाल सकते हो, उससे पत्तियां साफ रहती हैं और शाइनिंग रहती है पत्तियों में। नेक्स्ट हमारा जेड प्लांट। जेड प्लांट को भी आप छोटे से छोटे पोट में इजी ग्रो कर लेते हो और कटिंग से बहुत इजी तैयार होता है। काफ़ी हार्डी प्लांट होता है, परमानेंट प्लांट होता है। छोटे पोट में, बड़े पोट में, प्लास्टिक पोट में जैसे मर्जी आप इस प्लांट को डेकोरेट कर सकते हो। इनकी बोनसाई भी बहुत अच्छी बनती है। ये धूप में भी ग्रो कर जाते हैं और छाया में भी। नेक्स्ट हमारा रियो प्लांट। रियो प्लांट भी छोटे पोट में इजी ग्रो कर जाते हैं। इनकी जड़ें ज़्यादा नहीं फैलती हैं और इनके एक प्लांट से ही आप बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हो। ना तो ये धूप में ख़राब होता है और ना ही छाया में ख़राब होता है, तो आप इसे प्लांट को धूप में भी रख सकते हो, हैंगिंग पॉट में भी ग्रो कर सकते हो और नॉर्मल पॉट में भी। नेक्स्ट हमारा अगेव। अगेव भी काफ़ी हार्डी होते हैं और परमानेंट प्लांट होते हैं। इन्हें आप छोटे पॉट में लगाओगे तो ये बहुत ही सुंदर लगते हैं, लेकिन अगर बड़े पॉट में लगाते हो तो इनके पास से बेबी प्लांट निकलने स्टार्ट हो जाते हैं। सो फ्रेंड्स, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ Like Share ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।